सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार बेटा। और इस वीडियो में हम लोग आज शुरू करने वाले हैं BA Part 1 का पेपर वन। और पिछले कुछ दिनों से हालांकि मैं शेयर नहीं कर पा रहा था वीडियो, आज से मैं कोशिश करूंगा कि फिर से एक बार इस सीरीज़ को शुरू किया जाए। तो BA Part 1 का जो है पेपर वन ज्योग्राफी का, भौतिक भूगोल, Physical Geography, भौतिक भूगोल। देखिए मैं प्रयास करूंगा जितने वीडियो मैं अपलोड कर पाऊंगा, आप लोग जितना हो सकता है उतना कर लेना, उसके बाद आप लोगों ने तैयारी कर ही रखी होगी। इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ ही मैं शुरुआत करूंगा। कोशिश ये रहेगी कि यदि आप इन सारे सारे टॉपिक्स को कर लेते हो तो शायद पेपर अच्छा बैठेगा आपका। पहली यूनिट को अपन पूरा करेंगे, यानी कोई भी दो यूनिट अपन पूरी कंप्लीट करेंगे, उसके बाद जो है एक प्रकार से गैस तरीके से लेकर के चलेंगे। तो पहला जो टॉपिक है हमारा वो है सोलर सिस्टम का। देखिए दस दस मिनट के छोटे छोटे से वीडियो बनाऊंगा मैं, और उम्मीद ये रहेगी कि उसमें से आपका पेपर जो है मिल जाए। सौर मंडल के ऊपर है पहला टॉपिक आपका, सौर मंडल है। और सौर मंडल के बारे में आपको इंट्रोडक्शन देना है, और इंट्रोडक्शन में आपको क्या देना है, देखिए इसका जो है एक तो आकार कैसा है, तो तस्तरी नुमा इसका आकार है एक प्रकार से प्लेट टाइप में। और यदि सौरमंडल के यदि मास की यानी द्रव्यमान की बात करें, मास यानी द्रव्यमान की बात करें, द्रव्यमान तो लगभग जो 99.86 जो द्रव्यमान है, भार है, वो किसका है, सूर्य का है। अच्छा, सौरमंडल की बात करें तो देखिए सौरमंडल में आठ ग्रह हैं, तो ग्रहों की स्थिति आपको याद रखनी है एक तो, और उसके बाद पृथ्वी की उत्पत्ति के ऊपर तो बाद में बात करेंगे, लेकिन जो ज्ञात ग्रह हैं वो कितने हैं, आठ हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ग्रह कितने हैं, आठ हैं, जिसमें फोर जो है इनर है और फोर आउटर है, यानी आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह। अब ये आपको इंट्रोडक्शन में लिखना ही लिखना है कि आंतरिक में कौन-कौन से आते हैं और बाह्य में कौन से आते हैं। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये तो आते हैं इनर में। बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये तो आते हैं इनर में। और बाद में जो है आउटर में जो आते हैं वो कौन से आते हैं, बृहस्पति, शनि, अरुण और मंगल। तो इनको आप लोग थोड़ा सा देख सकते हो अपने हिसाब से। आ, मैं बहुत डिटेल में इसके ऊपर नहीं जाऊंगा। आ, फिर हम लोग बात करेंगे आ, जो थ्योरीज है सोलर सोलर सिस्टम की उत्पत्ति से रिलेटेड या पूरे ब्रह्मांड से के यूनिवर्स की उत्पत्ति से संबंधित जो थ्योरीज है एक प्रकार से, उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। पूरे सोलर सिस्टम या पृथ्वी की भी उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत इनको कह सकते हैं हम लोग। तो दो तरीके के अप्रोच है देखो इसमें, और मैं दोनों तरीके के अप्रोच आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा पहले तो, लेकिन सिलेबस में हमारे इनमें से आ, सिर्फ दो ही, तीन ही सिद्धांत है, तो उन तीन सिद्धांतों को हम लोग अलग-अलग देखेंगे। निश्चित तौर पर इनमें से एक सिद्धांत आपके एग्जाम में भी आएगा। देखिए, एक तो है अद्वैतवादी संकल्पना, अद्वैतवादी संकल्पना, और इसको बोलते हैं मोनी, मोनिस्टिक कॉन्सेप्ट, मोनिस्टिक कॉन्सेप्ट। इसका मतलब यह है कि पृथ्वी की जो उत्पत्ति है ना, वो केवल एक तारे से हुई है, या इसका मतलब अद्वैत का मतलब है एक तारे से, और ड्यूलिस्टिक कॉन्सेप्ट का मतलब है कि दो तारों से इसकी उत्पत्ति हुई है, दो तारों के संयोग से हुई है, यानी द्वैतवादी संकल्पना इसको बोलते हैं, द्वैतवादी संकल्पना। अब हमारे सिलेबस में सिर्फ कांट है, जीन्स है और ऑटो स्मिट है, तो उन तीन के ही बारे में हम लोग थोड़ा-थोड़ा देखेंगे। जिसमें जो पहली संकल्पना है गैसीय राशि परिकल्पना, गैसस हाइपोथेसिस कांट की। तो ये तो आप लोग समझ गए होंगे अद्वैतवादी का मतलब क्या है, यानी एक तारे से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है या सोलर सिस्टम की उत्पत्ति हुई है, और यहाँ दो तारों के संयोग से हुई है। ये इसमें एक चीज़ हो गई। अब बात करें जो हमारे सिलेबस में है, मैं सिलेबस के हिसाब से ही चल रहा हूँ। कांट्स गैसियस हाइपोथेसिस, यानी कांट की गैसीय परिकल्पना, गैसीय परिकल्पना। अच्छा, जब कांट की गैसीय परिकल्पना की हम लोग बात करेंगे तो 1755 में जो है, 1755 में इस परिकल्पना को जो है दिया था। और इस परिकल्पना का जो बेस था, जो आधार था, वो ये था कि गुरुत्वाकर्षण, जो न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम था, ग्रेविटी फोर्स थी न्यूटन की, उसको आधार बनाया गया। न्यूटन की गुरुत्वाकर्षण की जो शक्ति थी उसके आधार पर इसको बनाया गया। और उन्होंने कहा कि कांट ने ये कहा कि ये जो है एक दूसरे से टकराने लगे कण एक दूसरे के आकर्षण के कारण, और इसके कारण जो है भ्रमण गति होने लगी, तापमानों में वृद्धि होती गई, और इसकी वजह से क्या हुआ, एक बहुत ज़्यादा गैस, गैसीय वातावरण का निर्माण हो गया। और उसके बीच में फिर क्या हुआ, केंद्रीय बल की स्थापना हुई, जिसके चारों ओर जो है चक्कर लगाने लग गए। तो जैसे सूर्य के चारों ओर बाकी जो ग्रह है वो चक्कर काटते हैं, उस तरीके से ये स्थापना हो गई। तो ये एक प्रकार से, और इसी के, इसी से जो है फिर नौ ग्रहों का निर्माण हुआ। बाद में इन ग्रहों को आठ मान लिया गया है ना, क्योंकि प्लेटो को बाहर कर दिया गया। तो इस तरीके से ये जो है इसको निहारिका में वो कन्वर्ट हो गया था, यानी पूरे गैस के एक झुंड में कन्वर्ट हो गया था। तो ये कांट की परिकल्पना थी, हालांकि इसकी आलोचना हुई बाद में, मूल्यांकन किया गया इसके लिए, और बाद में कई लोगों ने इसकी आलोचना की कि कांट की अवधारणा के अनुसार जो आ, है ये बहुत मुश्किल है इस प्रकार से आ, कि वायुमंडल की या सॉरी सोलर सिस्टम की उत्पत्ति हो पाए। और इसके बाद एक तारक परिकल्पना में हालांकि लॉपलॉस ने भी कुछ अपना विचार दिया था, लेकिन सिलेबस के हिसाब से द्वितारक जो घटना है एक प्रकार से ड्यूलिस्टिक जो अप्रोच है उसको भी माना गया, जहां दो तारों के संयोग से, दो तारों के संयोग से जो है ग्रहों की रचना मानी गई है। ठीक है, अब दो तारों की में जो परिकल्पना है इसमें जीन्स की ज्वारीय परिकल्पना हमारे सिलेबस में है, तो हम उसी को पढ़ेंगे। सोलर मंडल की उत्पत्ति से संबंधित जो जेम्स टाइडल हाइपोथेसिस को बोलते हैं, ज्वारीय परिकल्पना, टाइडल हाइपोथेसिस। अब टाइडल हाइपोथेसिस की जब आप बात करोगे, देखिए पहली दो यूनिट पूरी पढ़ लोगे तो आपका पेपर पूरा हो जाएगा, इसलिए इसमें से मैं थोड़ा पूरा करने का प्रयास करूंगा, बाकी यूनिट्स में आप लोगों के साथ कुछ टॉपिक शेयर करूंगा। अब देखिए जीन्स जो जो जेम्स जीन्स थे, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने 1919 में इसको दिया, ये बाद की परिकल्पना है, 1919 में इसको दिया था। और इनकी जो ज्वारीय परिकल्पना है उसकी कुछ मुख्य बातें क्या है। देखिए ज्वारीय परिकल्पना में जो बेसिक चीज़ कही गई वो ये थी कि एक तो सौरमंडल का जो निर्माण हुआ है ना, वो सूर्य और एक अन्य तारे से हुआ है, पहली बात। दूसरा इन्होंने कहा कि प्रारंभ में सूर्य भी क्या था, जो सूर्य था वो क्या था, गैस का गोला था, गैस का गोला था। ये चीज़ें आप लोग नोट करते चलोगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। और सूर्य के साथ एक तारा और था, सूर्य के साथ एक तारा और था, और सूर्य जो है अपनी जगह पर स्थित था, मतलब सूर्य अपनी जगह पर स्थिर था, लेकिन उसी जगह पर वो घूम रहा था। जैसे माना कि इस जगह पर है तो है तो वो उसी जगह, लेकिन इसी जगह वो रोटेट हो रहा है, तो वो घूम रहा था। और इसके साथ ही क्या हुआ, जो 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 साथ का तारा था वो धीरे धीरे नज़दीक आ रहा था। क्या आ रहा था? नज़दीक आ रहा था। और इसके बाद क्या हुआ, वो तारा थोड़ा सा बड़ा भी था, वो तारा क्या था, सूर्य से बड़ा था, सूर्य से बड़ा था। तो इस प्रकार की ये परिकल्पना थी। और इन्होंने कहा कि जो पास में जो तारा आया ना, उसकी जो टाइडल पावर थी, यानी जो ज्वारीय शक्ति थी ना, उससे सूर्य के बाह्य आकार पर प्रभाव पड़ा। तो एक प्रकार से इसमें एक चीज़ ये निकल करके आती है कि देखिए, माना कि ये तो है, मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा। देखिए ये है सूर्य, सूर्य बना दिया जाता है, ये हो गया सूर्य हो गया ये, या सॉरी ये हो गया तारा, ये स्टार हो गया आपका, और ये हो गया आपका सूर्य। डायग्राम आप बना लेना। तो ये दो चीज़ें हैं। अब सूर्य तो अपनी जगह पर क्या है, स्थिर है, मतलब ये यहाँ पर स्थिर है, और ये जो है तारा जो है वो घूम रहा है, ये यहाँ पर घूम रहा है, लेकिन इसका जो ज्वारीय बल है ना वो धीरे धीरे इसमें एक, एक हिस्सा जो है इसका खिंचने लगता है, और जब ये खिंचने लगता है ना तो इससे धीरे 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 क्या होगा, सोलर, सोलर मंडल का निर्माण होने लगा। तो ये एक प्रकार से जो है ऑर्बिट था ये, जिसमें घूम रहा था, और इसके कारण जो है जो अपना सौर मंडल है उसकी स्थापना हुई। और इससे एक खास बात जो निकल करके आई, देखिए कुछ समस्याओं का समाधान इससे हुआ, आ, इस वाले सिद्धांत से, आ, इसकी बहुत, आ, इसीलिए उत्पत्ति, पृथ्वी की उत्पत्ति के साथ सौर मंडल की कई समस्याओं का समाधान इससे हुआ था, तो इसका महत्व बहुत है, ये इंपॉर्टेंट भी बहुत है। एक तो देखो ग्रहों का क्रम इससे निर्धारित हुआ, ग्रहों का क्रम सीक्वेंस जो है वो डिसाइड हुआ। और इसके साथ ही एक चीज़ और इससे डिसाइड हुई, वो क्या थी, मतलब ग्रह यहाँ पर प्लानेट से कहा गया है, कुछ बच्चे जो इंग्लिश वाले हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत होगी। तो क्रम और आकार निर्धारित हुआ, क्रम और आकार। और इसके अलावा जो एक चीज़ और डिसाइड हुई वो था उपग्रहों की संरचना, मतलब जो प्लानेट थे उनके उपग्रहों की संरचना भी, इसके साथ ही सैटेलाइट्स जिनको बोलते हैं, उपग्रह यानी सैटेलाइट्स की, और उनका ऑर्बिट पर जो है घूमना, परिभ्रमण कक्ष, ऑर्बिट का डिसाइडेशन हुआ, डिसाइड हुआ ऑर्बिट यानी परिभ्रमण कक्ष पर। और ये चीज़ें जो है इनके अनुसार हुई, तो ये काफ़ी फेमस परिकल्पना रही। और इसके बाद जो है रूसी वैज्ञानिक हुए थे एक, उनकी परिकल्पना आई, और ऑटो सिमंड बोलते हैं इनको, इनर स्टेलर डस्ट हाइपोथेसिस, इनका नाम आप लोग ध्यान रखना, inner stellar dust hypothesis, dust hypothesis. देखिए बेटा ये थोड़ा सा टफ ज़रूर आपके लिए पड़ सकता है, लेकिन मैं टाइम पास करने के लिए तो ये बनाऊंगा नहीं, जब वीडियो बना रहा हूँ तो मेरा उद्देश्य है कि निश्चित तौर पर जो है आप लोगों की समस्याओं का समाधान हो, और जिससे कि अब देखिए ऑटो जो सिमंड थे एक्चुअली, इन्होंने 1943 में ये कॉन्सेप्ट दिया, 1943 में ये कॉन्सेप्ट इनका आया और इन्होंने एक न्यू कॉन्सेप्ट दिया। और इन्होंने क्या सौरमंडल की एक तो इन्होंने कोणीय आवेग में सूर्य और ग्रहों के बीच में जो एंगुलर मूवमेंट होता है ना, कोणीय आवेग होता है एक, उसके अंतर को समझाया, एंगुलर मूवमेंट को, कोणीय आवेग को समझाया। मैं बताऊंगा इसको कभी आगे चल के, अभी सिर्फ आप इतना ही कर लो। और इसके साथ ही इन्होंने कहा कि सूर्य के करीब जो ग्रह है ना, करीब तो भारी, मतलब जो नज़दीक ग्रह है ना वो तो भारी पदार्थ वाले हैं सूर्य के, और जो हल्के पदार्थ वाले हैं वो बाहरी ग्रह हैं, यानी जो, जो आउटर सर्किल में आते हैं, नेपच्यून, यूरेनस और सैटर्न वगैरह ये, और जो अपने आसपास के हैं जिसमें वीनस, अर्थ, मरकरी और जुपिटर है, वो भारी हैं थोड़े से, तो वो सूर्य के नज़दीक रह गए, वो इन्होंने कहा। और विभिन्न ग्रहों की जो गति है घूमने की, वो अंतर इन्होंने स्पष्ट किया। तो इस प्रकार से कुछ चीज़ें इन्होंने दी। और मेरे सामने ग्रहों का जो निर्माण है तस्तरी के हिसाब से जो हुआ है, इस तरीके की जो शेप्स निकल करके आई वो इन्हीं के अनुसार आई थी। और इसको आप लोग और थोड़ा सा देख लेना। और इन्होंने कहा कि देखिए धीरे धीरे इनकी गति जो है मंद पड़ गई टकराने की, और धीरे धीरे ग्रहों का निर्माण जो है हो गया। ये काफ़ी महत्वपूर्ण सा वैसे चैप्टर है और थोड़ा बड़ा वीडियो हो गया, मैं 10 मिनट के रेंज में समेटना चाह रहा था लेकिन नहीं हुआ, और इसको आप लोग थोड़ा सा और देख लेना। अगले वीडियो में हम लोग पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है उसके बारे में चर्चा करेंगे और बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से करेंगे। Thank you so much.